जय हिंद स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल में आज हम देखेंगे कि 36 गड़के में पहले पूछे गए प्रस्णों को जो हमारे पुराने प्रस्ण है जो एक्जाम में आये हुए हैं उसको किस प्रकार सेकंडों में हम बनाने की कोशिश करेंगे और यह बहुत जल्दी बन जाएगा ठीक है तो हम इसमें स्ट्रेटीजी सिखेंगे कि इस प्रकार से हम फास तरीके से बना सकते हैं और यह आपने जो थमनेल में बुक देखा है वह बुक बहुत अच्छा है उस बुक से भी आप प्रस्णों को सॉल्व कर सकते हैं लेकिन और ज्यादा अ कि यह अज का मारा पहला पूरश्ण है ऐसका प्रकार से बेल को पता कैसा रहता है यह आपका सिलंडर विसको गो Pictवी आपका बेलेक्चा है इसकी यह जो भीपन की जो प्रन के दीए है त्रजिया है यह हमारा जो प्रस्यथ हूं mily्ट और जो इसकी इसकी हाईट होगी ईसको हम बोलते है तो यह है हमारा 10 विटर हमा को पूच्छा गया है वक्रिस्ट या फिर इसम्पूर्ण ऊक्रिप्रिस्ट नहीं बोला यह देखिया है हमको क्या निकालना है बेलन का वक्रिप्रिस्ट की सुत्र होता है 2 क्या करेंगे यह जो नीचे गोला है उसको हम को क्या निकालना है परिदी और परिदी से एच को गुणा करेंगे तो हमारा अंसर आ जाएगा 2 पाई यार में हम माल रख चलते हैं 2 गुणा पाई की वेल्यू 22 बटा 7 अब R कितने दिया गया है 7 तो 7 रखेए और ही 10 साथ से यह साथ गया ठीक है उसके बाद आप इसको गुना कर दीजिए गुना करेंगे तो यह हो जाएगा बाइस दोनी QR और चामालीच को आप साथ से गुना कीजिए ठीक है ? बाइस दुना और 10 कर गुना करेंगे तो यह हो जाएगा 440 440 हो जाएगा लेकिन हमको कहीं ऐसे लग रहा है कि option में कहीं गलती है या फिर option हमको कहीं गलती है क्या जहां से देखिए h हमारा 10 meter है ठीक है 7 meter में है बाकि सब कुछ यह दिए meter में है तो हमारा option हो सकता है गलत होगा sorry option गलत नहीं है हमको यह meter में निकला है यह हमारा meter में निकला है लेकिन हम यह meter square में निकला है और हमारे पास option है centimeter में अब meter से centimeter चेक करेंगे तो हमको कितना 100 से गुना करना होता है जब भी meter से हम centimeter गुना करेंगे तो हमको इस value को 100 से गुना करना होगा अर्था 440 गुना 100 तो यह हो जाएगा 440 और यह 000 तो यह हमारा answer कहां पर है 4400 कहां पर मिलेगा 4400 option number D में यह होगे हमारा उपतर यह आपको कई बार exam में देखने को मिलेगा कि meter को centimeter में कैसे change करते हैं तो इसके लिए हमने एक separate video बना है उस video को देखने के बाद आपका कोई भी प्रशन नहीं छूटेगा चलिए अब चलते हैं अगले प्रशन के वार यदि AB तथा CD त्रिज्या ठीक है यदि AB तथा CD त्रिज्या 7 cm कई बाद प्रशन को पढ़ने में भी आपको दिक्कत हो सकता है यहां तक पढ़िए यदि AB तथा CD त्रिज्या 7 cm वाले वृत के दो लंब व्यास है तो देखिए यह AB है और उपर दिया गया है CD यह क्या है यह ब्यास है तो ब्यास की त्रिज्या कितनी है ब्यास की त्रिज्या 7 है तो D बराबर हो जाएगा हमारा 14 मतलब AB और CD की जो लंबाई है वो 14 है ठीक है चलो अब समझ में आ गया तो इस image को देखिए और जो च्छायंकित भाग का आपको शित्रफल निकालना है ठीक है यह मैंने थोड़ा से छोटा बना दिया image को अब थोड़ा से इसको बड़ा करने के फिरहल कोई गुंजा इस तो नहीं दिख रहा है देखता हूँ गर बड़ा हो जाएगा तो हो जाएगा यह इस प्रकार से यह हमने बड़ा कर लिया अब देखिए इसको कैसे सेट करना है हमको छायंकित भाग का निकालना है छेत्रफल तो अब क्या करेंगे पहले पूरे वृत का छेत्रफल निकालेंगे ठीक है हम पहले पूरे वृत का छेत्रफल निकालके इस छोटे वाले वृत और इस त्रिभूच के छेत्रफल को जोड़ कर यादी माइनस कर दे अर्थात बड़े वाले छेत्रफल में छोटे वाले वृत को या और त्रिभूच के छेत्रफल को यादी हम माइनस कर देते हैं तो हमको छैंकित भाग का क्या मिल जाएगा शत्रफल मिल जाएगा, अब देखिए यहां तक की value तो 7 हो जाएगी ठीक है, अब इस छोटे वृत की बात करें, यहां कोई एक केंद्रक होगा, सुरी केंद्र होगा, तो आधा तरीज़ा कितना हो जाएगा, 3.5 साथ का आधा 3.5 होगा अब देखिए, यहां से यहां तक हमको अधार माल लेते हैं, इसको A, B, C, ठीक है, तो यह 7 हो गया यह 7 हो गया, और यह 7 हो गया अर्थात इस त्रिभूज की जो अधार है, 7-7, 14, तो A, B की लंबाई हो जाएगी हमारी 14, और O, O, C O, C हमारा क्या है, यहां पर हाइट है त्रिभूज की, यह है 7, ठीक है अब इतना निकालने के बाद हम इसका छेत्रफल असाने से निकाल सकते हैं, क्या करना है चैंकित भाग का छेत्रफल निकालने के लिए बड़े वृत, हैना क्योंकि यह हमारा लंबर रटाधार है तो 1 बटा 2, गुना लंब, लंब कितना हो जाएगा 7 और अधार हो जाएगा 7, 14, इतना को यदि हम इसमें माइनस कर देते हैं, तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है हमारा आंसर इसमें आ जाएगा अब इसको चलिए सॉल्व करते हैं, पाई एर स्क्वेयर पाई एर स्क्वेयर को तो बड़े वृत इस बड़े वृत की तरिज़ा कितनी है, 7 तो यह हो जाएगा, 22 बटाए 7, गुना, बड़े वृत की तरिज़ा कितनी है, 3.5 ठीक है, 3.5 तो यह हो जाएगा 22 बटे सा, 3.5 गुना 3.5, ठीक है 3.5 गुना 3.5 प्लस, अब यह क्या होगा देख लिजे, यह दो से कटेगा, साथ बार में तो 7, 7, 49, यह 7, 7 हमारा 49 हो गया, अब आगे इसको करते हैं, इस अंदर वाले को ठीक है, इस अंदर वाले को सॉल्व करेंगे, तो अब कैसे सॉल्व करेंगे, वैसे मैं बहुत आसानी से सॉल्व करके बतारूं, आराम से अब ध्यान से देखिएगा इस 35 को हम क्या लिख सकते हैं, 3.5 कर दीजे, और 100 से बहाग कर देखिए, क्यों पॉइंट हटाया तो नीचे 0 लग गया, बस इतना है, और इसमें कुछ नहीं है, इसको जैसे सॉल्व करती जाएगे, हमारा आंसर आते जाएगा, अब इसको पूरे को जैसी अप इस पूरे को जैसे इस इस सॉल्व करोगे, इ इसको 5-6 soul करे वोगे तो 535, 5-200, 5-735, 5-4, 5-735, 5-4-20, कितना हो जाएगा पांच चाओं के 20, यह नीचे 4 आ गया, तो आपको यह मिल जाएगा, सास्तर बटा दौ ग्यारा सत्र Rapid अग्साध को एकसाध genau दे ऐसे तुर दे ढ़र सास्तर बटे दौकpresa 49 certainly igerator 2 टो प्लसलिए दौशन और इस सास्तर बटा 2 को क्या लिख सत्ते हैं। इस सास्तर बटा 2 का आधा कितना होता है ।001-38.5 प्लस उन्चास ठीक है माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 66.5 यह हो गया हमारा option number 20 का उस्तर अर्थाद छायंकित भाग का शेत्रफल कितना है तो छायंकित भाग का शेत्रफल है 66.5 cm2 अगला प्रशन एक वर की भुजा के प्रतिशत में वृद्धी होती है तो छेत्रफल 69 प्रतिशत बढ़ जाता है की कमान जाती है इस प्रकार का प्लस जब भी आपको आएगा इसको solve करने की गलती मत कीजेगा यह बहुत बड़ा equation बनने तो हम इसको by option से solve करके देखेंगे by option solve करने के आपको पता है कि यदि किसी किसी वर की भुजा को बढ़ाते हैं तो इसका हम सुत्र क्या लिखते हैं ए प्लस भी ठीक है ए इन्टू बी अपॉन हंड़ आप इसमें मान रखके देखेंगे इसको हम by option सबसे पहले हम 30 रखके देखते हैं तो 30 क्योंकि यह वर्ग 60 plus now is equal to 69 देखें यह answer आगया तो इस प्रकार से आपको करके देखना है यदि आप इसको प्रोसेस से बनाने जाएंगे तो बहुत लंबाँ चले जाएगा तो ऐसा कुछ option आप जब इक्जाम में आएगा तो इसमें बठा के देख लिजेगा पका और वैसा option पहले लिजेग समचतर भूज की property आपको पती होना चाहिए ठीक है मैं एक समचतर भूज बना रहा हूँ इसकी property आपको पता होना चाहिए समचतर भूज की property यह होती है कि इसका जो विकर्ण है आपस में 90 डिगरी पर काटता है ठीक है आपस में 90 डिगरी पर काटता है साथ में इस आपबर इक्वल इक्वल पार्ट में यह जो केंदर से जो निकलेगा ना तो उपर भी सेम सेम डिस्टेंस और नीचे भी सेम डिस्टेंस में यह कड़ता है चलिए अब इसको और सॉल करते है विकर्ण असी है तो मालते यह बड़ा वाला असी तो यह नीचे 40 हो गया और उपर है क्योंकि 90 डिगरी है समकुन है और एक ट्रिपलेट आपको अच्छे से याद होगा तीन चार और पांच का ट्रिपलेट ठीक है यदि मैं 30 40 है इसके जो हमको क्या मिल गया है भूजा है तीस और चालिस भूजा है यदि इसको 00 को हटा देता हूं माल लेता हूं कि अगर इ भूजाएं समान होती है ठीक है सम चत्र भूज के सारी भूजाएं समान होते हैं सारी भूजाएं समान मतलब ये 50 ये 50 और ये भी 50 ही होगा ठीक है अब सभी 50 को जोड़ लिए तो ये हो जाएगा 50 into 4 is equal to 200 cm option number C तो कुछ-कुछ property होने के बाद आप असानी से बना सकते हैं ख इसे बहुत सारे प्रश्ण पूछे जाते हैं यहां इस प्रश्ण में आप चाहें तो आप इसको पाइथागोरस प्रमे से भी निकाल सकते हैं कि आप किसे कर्ण है हना अब इडिस में कर्ण हो गया तो आप यह कर्ण से भी निकाल सकते हैं लेकिन यहां को पता है कि 3-4-5 एक ट्रिपलेट होता है तो हमको पता है इसे 50 होने वाला है अब बहुत लोग पुछेंगे 50 कैसे हुआ तो 3, 4, 5 को यदि मैं 10 से गुना कर दू तो यह 30 हो जाएगा यह 40 हो जाएगा और यह 50 हो जाएगा यहां से आया यह 50 अगला प्रशन एक आयताकार चादर की चौड़ाई उसकी लंबाई की तीन चौथाई है यदि 220 रुपे प्रती मिटर की दर से चादर को रंगने की लागत 27,707 रुपे है तो चादर की चौड़ाई ग्याद कीजिए एक हम चादर बना लेते हैं यह है एक चादर बन गई ठी की जो चौड़ाई है इस एक्स की कितनी हैं तीन बटे चार मनगे देखी लिख्या ती चौथाई है कितना है तीन शोथ आई यह तो हमारा बिक्त हो ग torture अब पूशा क्या गए हैए कि यदि दर वर्ग की दर Engineering को रंगनी की लागत इतना है तो चांग की लंबाही बताई तो क्या होगा जब भी हम इसके लागत वालेखो यह हो जाएगा चेटरफल बराबर लागत या पंधो इसको क्या बोलेगे लागा त्याफिर खर्च तो 6 त्रफल निकालना है इसका चेटरफल निकालने के लिए यह आयत है आयत का 6 त्रफल होता है लंबाई गुना चोड़ाई तो x इंटू 4 sorry 4x नियोगा 3x होगा यह 3x बटा 4 गुना दर कितना है 220 बराबर 37,000 रही है 27760 अब इसको सॉल्ट करेंगे तो हमारा अंसर एक्स की वैल्यू आगी और एक्स की वैल्यू हम यहां रख की इसको सॉल्ट कर लेते हैं इसको सौट कर पे और कैसे बना जा सकता था मैं लास्ट इम बताऊँगा लेकिन इसमें फिरहाल इस प्रशन में काम नहीं करेग अब इसको हम गुणा करेंगे ति यह हो जाएगा उपर 3x square 3x square नीचे 4 है गुणा 420 इस 4 से काट सकते हैं क्या 4 से इसको नहीं काट सकते काट सकते हैं 425 425 ति यह हो जाएगा 55 गुणा बराबर 3760 3760 यह हो जाएगा आपका x square x square हो जाएगा और यह 3760 में अब गुणा कीजे किसको हमारे ठीक है गुणा किसको करना है उपर से 3 उड़ा दिये ठीक है 3760 नीचे कुछ नहीं है तो नीचे आजाएगा आपका 3 नीचे आजाएगा ठीक है यह 3 नीचे आगए और 55 चला जाएगा आपके 55 भी उपर ही है तो नीचे आजाएगा तो यह गुणा का चिन आप हटा दीजे यह वाला गुणा का चिन आप हटा दीजे क्योंकि यह confusion कर रहा था यह इस प्रकास अब इसको पूरा solve करेंगे तो आपको x की value आ जाएगा इसको पूरा solve करेंगे तो आपको मिलेगा x square बराबर 144 x बराबर हो जाएगा 12 तो हमारी लंबाई आ गई 12 लेकिन हमको लंबाई तो पूछा नहीं गया है हमको पूछा गया है चौड़ाइ तो चौड़ाइ निकालते हैं चौड़ाइ उमको पूछा गया है तो यह हो जाएगा 3,3 बराबर 3,4 गुना 12 4 तिया 12,3 तिया 9 यह हो जाएगा हमारा 9 मिटर ठीक है यह answer हो हमारा 9 meter इसको by option से isn'te बना सकते क्यूंकि अगर हम 3 से कटने कुशिश करेंगे तो सारा value तीन से कट रहा है इसलिए हम इसको तीन से काट कर नहीं बना सकते है, केवल 9 होता केवल 6 होता, केवल 3 होता 3 से कटने वाले केवल 1 option होता तब हम उसको by option बना सकते थे क्योंकि इसमें by option नहीं बना पाएंगे एक सबलम की दो समांतर भुजाएं 5 cm तथा 15 cm है यदि समांतर भुजाओं की बीच की जो दूरी है 20 cm है तो सबलम चतुर भुज का आपको शेत्रफल बताना है सबलम चतुर भुज का भुजाएं 5 cm है और 15 cm है तो 5 प्लस 15 गुना इसका उचाई मतलब हाइट या फिर दूरी इसी को कहा जाता है तो यह 20 इस प्रकार से आपको एक्जामें बनाना है केवर पूरा सुत्र लिखते नहीं बैठना है पेपर में सुत्र आपके दिमाग में होना चाहिए कि इतने में आपका काम चल जाए एक बटा दो गुना पांच और 15 हो जाएगा 20 गुना 20 ठीक है दो से काटेंगे तो यह 10 बार में कटेगा बच जाएगा हमारा 10 दूरी 20 और यह 200 तो यह option आप लगा लिजे 200 cm यह हमारा answer हो गया अगला प्रशन एक आइता कार मैदान की जो लंबाई है तथा चोड़ाई अनुपात में दो और एक है यदि मैदान का 6 तरफल यह यह दी मैदान का 6 तरफल 1102 cm2 है तो 7 रुपे प्रती मीटर की दर से मैदान की बॉंडरी की फेसिंग करने का मूल कितना होगा यह देखिए यह मैदान हम माल लेते हैं अब हमको फेसिंग करने का मूल का गया है मतलब क्या होगा इसके परिमाप में हम क्या गुना करेंगे इस दर को गुना करेंगे 7 रुपे को साथ को गुना करेंगे तो हमारा अंसर इसमें आ जाएगा अब इसमें एक option नहीं हो सकता है कि आप इसमें option से बना के देख लिए कि कौन सा value साथ से कट रहा है यदि एक से ज़्यादा value साथ से कटे तो आपका आंसर इसमें नहीं बैट आप इसको process से ही बना के दिखना हो ठीक है इसको process से ही बना के दिखना होगा बिना process से अभ हमारा काम नहीं चलने वाला है यदि 7 से के वाल एक ही value कड़ता परिमाब्स यदि मैं 7 को गुणा करूँ तो कहीं न कहीं मुझे पूरा रूपिया मिलने वाला है यदि यहाँ पर जो value आगा वह साथ से भी कड़ जाएगा क्योंकि हमारे पास 1288 और 1008 भी साथ से कट रहा है इसलिए हमको इसको पूरा process सही बना के दिखना पड़ेगा तो अब चलिए आगे बात करते हैं इसके बारे में लंबाई और चोड़ाई तो लंबाई 2X माल लीजिए और चोड़ाई को 1X माल लीजिए ठीक है या फिर X माल लीजिए अब हम उसको पहले क्या निकालेंगे 6 रफल हमको दिया गया है तो 6 रफल से हमको सबसे पहले इसका भूजा निकालना एक्स की वैलू निकालेंगे तो भूजा निकलेगा और भूजा निकालने के बाद हम क्या करेंगे इसके परिमाप से हम परिमाप निकालका साथ से गुना कर देंगे तो सबसे पहले हम इसका छेतरफल निकालेंगे तो टू एक्स गुना एक्स बराबर बावन गैरा सो बावन ठीक है 1152 तो यह हो जाएगा 2x² बटा 1152 ठीक है अब देखिए 2 से इसको काटेंगे तो कितने बार में कटे जाएगा 2 से काटेंगे तो 576 बार में कटेगा x² बराबर 576 अब यह 576 किसका स्क्वेर है तो 576 है वो 24 का स्क्वेर है अर्थाथ x की वेल्यू हमको 24 मिल गए तो इसकी हिसाप से यदि x की वेल्यू हमको 24 मिल गई है तो इसकी हिसाप से हमारा जो चौड़ाई लंबाई है वो कितना हो जाएगा ये हो जाएगा 24 दूनी 48 ठीक है और जो हमारा चौडाई है वो हो जाएगा 24 अब परिमाप हमाराम से निकाल लेंगे परिमाप निकाल लेते हैं परिमाप निकालने के लिए क्या करेंगे आयत का परिमाप होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई ठीक है दो लंबाई प्लस चौड़ाई ये परिमाफ हो गया और इस परिमाफ में हमको किसको गुना करना है इस परिमाफ में हमको किसको गुना करना है तो इस परिमाफ में हमको गुना करना है साथ का साथ से गुना करेंगे हमारा अंसर रिडी है गुना साथ क्या निकालने के लिए पूरे मूल निकालने के लिए तो दो गुना यह हो जाएगा हमारा अड़तालिस गुना शौदा गुना सेवन ठीक है इस पूरे को आप गुना करेंगे तो हमारा अंसर आ जाएगा पूरे गुना करने पर हमारा अंसर आ जाएगा यहाँ पे एक हजार आठ स्वरी स्वरी इसमें थोड़ा सा माइनर मिस्टेक हो गया क्योंकि हमको गुना नहीं करना है इसको जोड़ना है गुणा हो जाएगा तो 24 और 48 को जोड़नी दियत यह हो जाएगा 842 और यह हो जाएगा 842 46, 615, 46, 732 तो 72 गुना साथ इस पूरे को गुना करेंगे तो आपको मिल जाएगा एक हजार आठ यह हमारा आंसर हो, option number C यदि एक वर्ग के भुजा को 25 प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो वर्ग के छित्रफल में कितना प्रतिशत व्रिंधी होगा, ठीक है यदि एक वर्ग के छित्रफल को 25 एक वर्ग के भुजा को एक वर्ग इसी में मारक लेते हैं, 25 प्लस 25 प्लस 25 गुना 25 बटा 100 ठीक है, 25 से कम 25, 25 के 100 ठीक है, 25 के 100, यह हो जाएगा 50 प्लस 25 बटा 4 और 25 बटा 4 पह हम क्या लिख सकते हैं, 50 प्लस 6.25 ठीक है, तिए हमारा हो जाएगा 56.25 अंसर हो जाएगा तो उस वर्ग में, उस वर्ग की जो छित्रफल है वो 56.25 प्रतिशत की वृद्धी देखने को मिलेगी एक आयत की लंबाई को 30 प्रतिशत और चड़ाई को 10 प्रतिशत बढ़खा दी जाती है आयत का छित्रफल क्या होगा, सेम प्रसेस 30 प्लस 10 अना, उसके बाद है 10 गुना 30 बटा 100 डबल जिरो से डबल जिरो कड़ गया, 10 चौन के 40 है यहां पर सरी, 10 दस और 30 चालिस हो जाएगा, प्लस प्लस हो जाएगा यहां पर 3 कितना प्रसद बढ़ा, 43 प्रकिशत, आंसर हमारा option number C 7 इकाई वाले अधार और 20 इकाई वाले उचाई को देखते हुए एक समकौन त्रिभूच का छित्रफल कितना होगा एक समकौन त्रिभूच बना लीजिए इस प्रकार से ठीक है, तो 7 इकाई वाले अधार है, 20 इकाई उचाई को देखते हुए, 20 इकाई वाले उचाई, तो इसकी उचाई हो गई, अब इसका हमको शित्रफल पुछा है, सिम्पली है, शित्रफल कैसे निकालते हैं, समकौन त्रिभूच का, एक बटा दो, आधार गुना उचाई या फिर 20 इंटू हाइट कर लिजे, एक बटा दो, 7 इंटू 20, ठीक है, 7 इंटू 20, ये साथ, एक अटे का दस बार में, 7 इंटू 10 हो जाएगा, 70, तो ये हो जाएगा, 70 वर इकाई, उत्तर, 10 सेंटिमिटर भूजा वाले एक सम्भाहु त्रिभूच का शित्रफल का शित्र सम्भाहु त्रिभूच का शित्रफल का सुत्र होता है, अंडर रूट 3 बटा 4 A स्क्वेर, ठीक है, तो अंडर रूट 3 हो जाएगा, 4 हो जाएगा, A की वेलू क्या दिया गया है, 10 सेंटिमिटर, तो 10 इंटू 10, ठीक है, ये उपड़ जाएगा हमारा, 5 बार में, 2 का फिर पांच बार में, ठीक है, तो ये हो जाएगा, 25 अंडर रूट 3, 25 अंडर रूट 3, option नमबर C, अगला प्रस्न, यदि एक सम्चतुर भूच के शित्रफल, शित्रफल, 432 स्क्वेर मीटर है, तो उसके एक वर्ग, उसके एक विकर्ण 36 सेंटिमिटर है, तो अन्य विकर्णों कि लंबाई क्याक्त करना है, एक सम्चतुर भूच के है, उसका शित्रफल कितना दियागया है, 432 सेंटिमिटर, तो अन्य विकर्ण की लंबाई, अन्य मतलब अगला अन्य विकर्ण, ये हमारा सम्चतुर भूच, कुछ इससा कार से, ये तो आयत बन गया, यह आयत बन गया समचतर कुछ इस प्रकार से बनाते हैं ठीक है यह समचतर कुछ मान लिए इसको अब यह भी नहीं बना एक ड्रॉआ करके देखते हैं को यह हमारे समचतर कुछ यह मिल जाय तो नहीं है बनाना ही पड़ेगा समचतर कुछ यह आपका समचतर बुझ हो गया समचतर बुझ के सभी बुझायें बराबर होती भला आपको बुझे दिख रहा है और इसके शित्रफल का सुत्र होता है D1 into D2 upon 2 is equal to शित्रफल ठीक है यह इसका सुत्र होता है समचतर बुझ का अब इसमें आपको मान पता है तो रखते जाएए एक विकर्ण की लंबाई हमको पता है 36 cm अगला विकर्ण की लंबाई पता नहीं है कोई दिक्कत नहीं है 6 त्रफल दिया गया हुआ क्या बिल्कुल दिया गया है 432 cm2 cm2 अब इसको solve कीजिए हमारा answer easily हमारे पास आ जाएगा यह 2 से काटेंगे तो यह कट जाएगा हमारे 18 बार में ठीक है बचा क्या D2 18 को ट्रांसफर कर लीजिए उपर है तो नीचे आ जाएगा 432 बटे 18 ठीक है 432 बटे 18 इस पूरे को solve करेंगे तो हमको D2 की value मिल जाएगी 24 ठीक है D2 की value मिल जाएगी 24 अंसर हमारा क्या हो एक सबलम चतरवूज है उसका शित्रफल है 24 स्क्वेर सेंटीमीटर और इसकी उचाई है 3 सेंटीमीटर यदि अधार में से 1 साथ सेंटीमीटर है तो अन्य अधार की लंबाई क्या आद कीज़े सबलम चतरभूज का शित्रफल क्या आप किसी को पता है कि आप पहले तो सबलम चतरभूज हम बना लेते हैं ये कि इस प्रकार से आपका सबलम चतरभूज बनेगा ठीक है ये सबलम चतरभूज बन जाएगा इसका शित्रफल हमको दे दिया गया है 24 cm2 इसकी उंचाई बना लेते हैं ये उंचाई है ठीक है इतना है 3 cm अधार से एक भूजा हमको दिया गया है साथ कोई किसी एक को साथ माल लीजे किसी एक को हम साथ माल लेते हैं चोटा बड़े से मालना मुझकिर हो रहा है किसी एक को माल लेते हैं ये साथ है तो हमको ये वाला ग्याद करना है या नीचे मानेंगे तो उपर वाला ग्याद करना होगा अब चलिए हम इसको निकालते है सबलम चदरवुच का शेत्रफल क्या होता है सबलम चदरवुच को शेत्रफल होता है एक बड़ा दो दोनों समरामतर भुजाओं का योग मतलब एक्स प्लस सेवन गुना उचाई उचाई कितना है इसमें उचाई दिया गया है तीन और शेत्रफल दिया गया है क्या शेत्रफल दिया गया है जब भी ऐसे पुछेगा ना तो आपको compare करने के लिए कोई value दी होती है compare करने के लिए हमको 24 इसका श्यत्रफर दिया हुआ है अब इसको हम आगे solve करते हैं तो यह एक बटा 2 हो जाएगा एक बटा 2 7 प्लस X 7 प्लस X गुना 3 और 24 वह एक ही लाइन होगे अगला से 7 प्लस X कर लिजे 24 है यह गुना में है तो नीचे जाके यह 2 उपर चला जाएगा 3 नीचे जाएगा ठीक है 2 उपर चला जाएगा 3 नीचे जाएगा इसको solve करेंगा तियो हो जाएगा आठ तिया 24 तियो हो जाएगा आठ तिया 24 और यह हो जाएगा आठ दूनी 16 तो 7 प्लस X is equal to 16 एक्स की value निकालेंगे 16 को साथ में माइनस कर दीजे answer हमारा आ जाएगा 9 तो X की value आ गई हमारी 9 तो option number भी मैंने तो इसको आपको बहुत जादा अलग अलग जादा आपको पंती बना दिया अलग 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 प्रोसेस बरता दिया अब चाहो तो यहीं से कर सकते थे इसी में देखिए हम पहला वाल स्टेप से करके बता रहे हैं आपको कैसा कर सकते थे पहला वाल स्टेप को हम कैसा कर सकते मैं यहाँ एक बार फिर लिख रहा हूँ फिर आपको बहुत सौट में करके बताऊंगा x plus 7 into 3 बराबर 24, अब देखिए इसको कैसे गार सकते थे, तो हम इसको ऐसे काटेंगे, 3 एकम 3, 3824, ठीक है, 3824, अब यह जो 2 है, इधर जाके गुना हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि नीचे तो उपर हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, x प्लस 7 is equal to 16, ठीक है, x की value निकालेंगे, तो 16 मा आप बना सकते थे, हना, यदि कोई नया सिखना चाहता है, तो आरामसा ऐसी बना लिजे, बड़ा करके, यदि किसी समकोन त्रिभूच का 6 त्रफल, ठीक है, यदि किसी समकोन त्रिभूच का 6 त्रफल, 216 square centimeter है, इसकी उचाइए 8 है, तो उसका त्रिभूच का अधार तो इस x को हमको बताना है कि ये क्या है अब हमको पता है समकूंत्रीभोच का 6 रफल का सुतर होता है एक बाटे दो ठीक है base into height is equal to 6 रफल सब Doing अबसेदेश में मान रखना है 216 गुना base तो पता नहीं है बेश निकालना है X मान लेते है गुना 18 हमको दिया हुआ है ये 216 अब इसको एक एक लाइन में आप काट सकते हो ठीक है आब इसको एक एक लाइन में काट सकते हो या किवल X को रखिए और बांके को पक्षांतर कर दिए 216 जो नीचे है वो उपर चला जाएगा नीचे 2 है तो 2 उपर चला जाएगा और 18 नीचे रहेगा इस प्रकार साब इसको कर सकते हो 2 से कटेगा 9 बार में और इसको आप 9 से काट लेते हैं 9 से काटेगे तो X की वेल्यू आ जाएगी हमारे पास 24 ये 24 बार में कटेगा 9 से X की वेल्यू हो जाएगी 24 है की 12 है 24 है तो ये X की वेल्यू 24 आंसर सही हो गया अब इस प्रशना को हम कुछ shortcut method से बना के देखेंगे क्या नहीं बना पाएगा क्योंकि नीचे 2 है और shortcut ये अगर और ज़्यादा अच्छा बना सकते थे तो 6 दूनी 12 ज़्यादा shortcut बताऊंगा तो आप confused हो जाओगा इतना ही बहुत इसके लिए अब इसमें देखते हैं कि एक कमरे की लंबाई चोड़ाई हमको दी गई है एक कमरे का लंबाई चोड़ाई देखते हैं समय कितना हो गया समय आदा गंडा इस question को last करेंगे आज एक कमरे की लंबाई और उसकी चोड़ाई दो बटे तीन है दो बटे तीन गुना है कमरे में पांच उपे प्रती वर्ग मिटर से कारपेट बिछाने की कीमा 270 रुपे है और चार दिवारों पर दस रुपे प्रती वर्ग मिटर दर की दर से पेपल लगाने की कीमा 720 रुपे है यदि एक दरवाजा दो खिडखिया आठ वर्ग मिटर का जगा लें तो कमरे का आयाम बता है इतना question पढ़के आपको लग रहा होगा तो कितना भारी भार कम question है कोशन पढ़के आपको लग रहा होगा कितना भारी भार कम question है लेकिन इस question में कोई भी दम नहीं है मैं बता दूँ इस question में थोड़ा भी दम नहीं है थोड़ा भी दम नहीं है ये कैसे ये देखिए थोड़ा भी दम क्यों नहीं बोला हूँ है यह देखिए यदि हमको लिखा है कि लंबाई और चोड़ाई तो जो पहले आता है यह लंबाई और बृत तीन बटा दो लिखा है लंबाई उसकी चोड़ाई की तीन बटा दो है लंबाई की तीन बटा दो है तो इसमें लंबाई क्या हो जाएगा ठीक है लंबाई उसकी चोड़ाई से तीन बटा दो है तो चोड़ाई इसमें हो जाएगी आपकी ठीक है लंबाई हो जाएगा इसमें तीन और चोड़ाई हो जाएगा दो ठीक है लंबाई रिशियो में तीन हो जाएगा और चोड़ाई में दो हो जाएगा जब भी कोई ऐसा चीज आपको एक सांद दिया कि लंबाई और कि चवड़ाई से तो जो पहले आएगा वो उपर में जाएगा और जो बाद में आएगा वो नीचे जाता है तो चवड़ाई है दो रिशो और लंबाई है कितना रिशो तीन रिशो अब देखिए हमारे पास लंबाई तीन है और जो चवड़ाई है दो है तो वैसा ओप्षन हमारा लंबाई होगा जो तीन से कटेगा तीन से कटने वाला ओप्षन कौन सा है तीन से कटने वाला ओप्ष यदि मैं इसको लंबाई इसको ऐसे काटो दो बारे से लिखा गया है उचाई दस जो है कभी भी तीन से नहीं कटेगा ठीक है अब साथ हमको दो भी मिलाना है अब ये देखिए क्या ये छे दो से कड़ जाएगा बिल्कुल कर जाएगा अप्शन नंबर दो में था हमने सबको हटा दिया है तो इस प्रकार से आपको शॉटकर्ट बनाने थे जितना बड़ा आपका प्रेश्ण दिख रहा है उतना बड़ा ये प्रेश्ण है नहीं आपके पास एक्जाम में समय रहेगा यदि आपके पास एक्जाम में लास्ट में यदि समय नहीं है तो ऐसा बनाई है लेकिन यदि कुछ समय है तो उसको पूरा बनाना पड़ेगा क्यों कि इसमें उप्रोक्त में से कोई भी नहीं ऑप्शन दे दिया गया है यदि ये डीवल आप्षन नहीं होता, अप्रोक में से कोई नहीं, तब आप इतने शूर हो गए कि हमारा अंसर आ गया, लेकिन उप्रोक में से कोई भी नहीं एक आप्षन दे दिया गया, इसलिए हम थोड़ा इसको प्रोसेस से बनाकर भी बाप को बता देते हैं कि ये कैसा ह गई है, तो कीमत हम कैसे निकालते हैं, मैं पहले बढ़ता है हूँ कि हम पहले छेत रफल निकालिए, उसमें दर का गुना कीजिए, और उसके बाद आपको रूपिय निकालिए, तो लंबाई चोड़ाई कितना हो जाएगा, इसका लंबाई चोड़ाई हो जाएगा, तीन बटा, दो एकस स्क्वैर, गुना, गुना दर कहीं लिखा गा, दर पांच, तो यह दर पांच लिया मैं झाल और कितना खरच हो रहा है, दो सबस्था बस इतने में ही आपका मांद निकाल जाएगा, इसमें भी, तीन स्क्वैर, जुना हो जाएगा, त्री एकस स्क्वैर हो 270 है नीचे का उपर और उपर का नीचे कर दीजे नीचे 2 है ठीक है ये 2 ले लेते हैं और नीचे में क्या है उपर में क्या था तो 3 और 5 है तो इस 3 को भी transfer ले लिए 3 को ला लिजे और 5 को ला लिजे बस कितना करने पार आपको x का square आ जागा x का square आपको मिलेगा यहां पर 36 ठीक है पूर को solve करेंगे तो आपको 36 यहां पर मिलेगा और x की value आ जाएगी आपकी 6 ठीक है अब x की value 6 आ गई x की value 6 आ गई एक मतलब चोड़ाई 6 आ गया हमने क्या माना था यहां पर मैंने आपको ratio निकाल के बताया था देकि लंबाई यहां पर कितना था 3 बटा 2 था और जो चोड़ाई कितना था 6 था देखे चोड़ाई 6 आ गया तो हमारा answer option number A है इतना जाद जो लिखा है कि दिवार लिखा है कीमत लिखा है खिड़की लिखा है धर्वाजा लिखा है इससे कोई मतलब नहीं है इतना बड़ा प्रश्ना आप चुटकियों में शॉप कर सकते हों मिलेंगे नेक्स वीडियो में नन्यवाद